Hello guys, most welcome back to our YouTube channel Gyan with sachin. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे यूपी स्कॉलरशिप 2022-23 के ऑल सस्पेक्ट स्टेटस करेक्शन के रूल के बारे में। आप सभी के जितने भी स्टेटस में करेक्शन हैं, जितने टाइप के करेक्शन आ रहे हैं, उन सारे टाइप के स्टेटस को मैं आप सभी के साथ शेयर करूंगा और एक एक करके डिफाइन करते हुए चलूंगा कि उसमें क्या-क्या प्रॉब्लम है, आप सभी की स्कॉलरशिप आएगी या नहीं आएगी या नहीं आएगी। ठीक है, तो उन सारे स्टेटस को दिखाते हुए आप सभी को उसका सॉल्यूशन बताते हुए आगे बढ़ूंगा। तो वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है, आप सभी को ऐसी वीडियो कहीं ना कहीं ना मिल पाए तो इसके लिए आप वीडियो को स्किप बिना करते हुए अपनी इस वीडियो को कंप्लीट देखिए और जहां पर आप सभी का जैसा शो हो रहा होगा वहां पर अपने उस स्टेटस को सुन लीजिएगा, कहीं ना कहीं आपका काम हो जाएगा। चलिए तो पहले नंबर का स्टेटस देखते हैं। यहाँ पर अधिकतर बच्चों का दिखाई दे रहा है suspect account number, oblique caste certificate, income certificate, board roll number, mismatch in counselling details enter by student and institution. तो इन स्टूडेंट्स को मैं बता दूं कि अगर आपने सही डाटा फिल किया है, जो आपको तीन पेज की कॉपी मिली थी, ठीक है, आपकी जो तीन पेज की कॉपी मिली थी, उन तीन पेज की कॉपी में आप सभी ने अगर सही इंटर किया है अपने मेन आईडी से और उस तीन पेज की कॉपी को मिला लीजिए, अगर उसमें सब कुछ सही है तो आप सभी को घबराने की ज़रूरत नहीं है, आप सभी बेफिक्र रहें। अगर उसमें कुछ गड़बड़ है तो जिस चीज़ में गड़बड़ है आपकी इस स्टेटस का उस तीन पेज के जो आप निकाले थे उसका और उस करेक्शन करने के बाद उसका आप जेरोक्स निकाल करके अपने कॉलेज में सबमिट कर दें, वो फॉरवर्ड कर देंगे। ठीक है, चलिए पहला टाइप खत्म हो गया। दूसरा है UP board, ICSE board, high school roll number not not matched with UP board. ठीक है, तो इस तरीके का अगर आप सभी में दिख रहा होगा, ठीक है, इस तरीके का दिख रहा है, तो आप सभी को क्या करना है कि अपने हाई स्कूल का जो छाया प्रति है उसे लेकर के इस स्टेटस के साथ और उस थ्री जो पेज मिले थे उसके साथ, ठीक है, अपने कॉलेज में जमा कर देना है, वो फॉरवर्ड कर देंगे। ठीक है, दो प्रकार के डाउट क्लियर हो गए हैं। चलिए तीसरे प्रकार के डाउट देखते हैं। इसमें है last year verified data enrolment number marks not match with university uploaded data. तो इसमें अगर आपने सब कुछ सही किया है, अगर मार्क्स वगैरह में कोई दिक्कत हो तो आप करेक्शन कर लीजिए। अगर आपने सब कुछ सही भी किया है और आपका ये दिख रहा है तो आपको बिल्कुल टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका बिल्कुल ऑटोमेटिक सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब अगली तरफ चलते हैं, अगले प्रॉब्लम की तरफ। ठीक है, तो अगला प्रॉब्लम है डुप्लीकेट इनकम सर्टिफिकेट। ठीक है, तो duplicate income certificate same income card is not used with different father name. ठीक है, तो इसमें तीन तरीके की केस बन सकते हैं। पहला नंबर तो आपने फादर का लगा दिया हो, इसके लिए डुप्लीकेट दिखा रहा हो। दूसरा नंबर आपको आपने खुद का भी लगाया है फिर भी डुप्लीकेट दिखा रहा है क्योंकि वो थ्री इयर्स का ऊपर हो चुका है। तो इसका सोल्यूशन जो निकल कर आ रहा है कि आप सभी या तो इसको ऐसे ही छोड़ दो, ठीक है, आपका आ जाएगा, या तो आप सभी नया इनकम सर्टिफिकेट बनवाकर अपलोड करो तब आपका काम हो पाएगा। ठीक है, या आपने अगर फादर का लगाया है तो उसको चेंज करके अपना लगा लो। ठीक है, तो इस तीन तरीके की क्राइटेरिया है और मैं सजेस्ट करूंगा कि आप ऐसे ही छोड़ दो। ठीक है, आपकी स्कॉलरशिप के पूरे चांसेज हैं कि आ जाएंगे, बाकी कॉलेज से ज़रूर सलाह ले लेना। ठीक है, अगला है कि application form uploaded by institution enrolment number marks not match with university uploaded data. तो इसको बता दिया ही, अगर आपका सब कुछ सही है, ठीक है, अगर आपका सब कुछ सही है, ठीक है, तो आप सभी को टेंशन लेने की जरूरत नहीं है, आपका स्कॉलरशिप आपके हाथ में होगा, ठीक है, टेंशन लेने की बात नहीं है, बस वेरीफाइड बाय बैंक दिखना चाहिए, ठीक है। चलिए अब नेक्स्ट, नेक्स्ट प्रॉब्लम पर चलते हैं। नेक्स्ट प्रॉब्लम है हमारा suspected due to non counselling data. तो इन काउंसलिंग में जिन स्टूडेंट्स की प्रॉब्लम आई थी, तो काउंसलिंग का रिजल्ट और काउंसलिंग का एडमिट कार्ड वगैरह लेकर के आपको अपने कॉलेज में जाकर के सही कर देना है, और काउंसलिंग का रोल नंबर अगर आपने गलत डाला है तो उसे सही करके आप विथ जेरोक्स उसे जमा कर देंगे तो आपके कॉलेज वाले फॉरवर्ड कर देंगे, ठीक है। चलिए suspect account number caste certificate के बारे में मैंने आप सभी को बता दिया है, ठीक है। डुप्लीकेट इंसर्ट इनकम सर्टिफिकेट के बारे में बता दिया है, ठीक है। अब जिन स्टूडेंट्स के verified recommended by district scholarship committee दिखा रहा है तो वो अपने वेरीफाई होने का इंतजार करिए, उनको टेंशन लेने की जरूरत नहीं, उनका सब कुछ सही है। अब कुछ लोगों का यहाँ पर यूआईडी करके दिखा रहा है, ठीक है, एनबीटी करके दिखा रहा है, यूबीटी करके दिखा रहा है, जो कि आधार से रिलेटेड है, ठीक है। तो उनको केवाईसी कराना है बैंक में जा करके, ठीक है, उनको बैंक में जा करके उनकी केवाईसी कराना है, ठीक है। यहाँ पर जो यूआईडी का केस दिखाई दे रहा है यहाँ पर, तो उन्हें जा करके बैंक में केवाईसी अपलोड करना है, ठीक है। तो इतनी तरीके की स्कॉलरशिप स्टेटस दिक्कत, ये देखिए आ गया UID never enabled for DBT, ठीक है। तो इनको अपने बैंक में जाकर के केवाईसी अपडेट कराना है, ठीक है, इनका यही एक सॉल्यूशन है, ठीक है।
कार्डवा कहाँ चलता है?
चलिए आगे बढ़ते हैं। तो आज की इस वीडियो में इतना ही तरीके था, ठीक है। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए good bye, tata, love you all.